Hello everyone, good morning, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज हम डिस्कस कर रहे हैं 9 अगस्त के Current Affairs. तो हम यहाँ पर सबसे पहले तो दो इंपॉर्टेंट डेज हम देखेंगे, उसके बाद आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। ठीक है, वीडियो के लास्ट में काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं रिवीजन के लिए, जिनको हम आराम से लेंगे। मैं फास्ट इसलिए करा देती हूँ कि रिवीजन है, आप जल्दी मतलब देख लो, सुन लो, क्योंकि सेशन बड़ा ना हो ना आपके लिए, है ना, तो इसलिए हम जल्दी पढ़ लेते हैं, कोई बात नहीं, हम धीरे धीरे पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत तो है नहीं। चलो स्टार्ट करते हैं। अच्छा हाँ, PDF कहाँ मिलेगी? तो Parcham का टेलीग्राम ज्वाइन कर लेंगे तो वहाँ से Current Affairs की PDF मिल जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं 9 अगस्त के Current Affairs के साथ, और सबसे पहले हम बात करेंगे एक डे के बारे में, नागासाकी डे। अभी 6 तारीख को मैंने आपको हिरोशिमा डे के बारे में बताया था और आज जो है वो नागासाकी डे है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तब यूएसए ने जापान पे, जापान के दो शहर थे हिरोशिमा और नागासाकी पे दो परमाणु बम या एटॉमिक बम को गिराया था। तो उसी को याद रखने के लिए सिक्स ऑफ अगस्त को जो है हिरोशिमा डे और नाइन्थ ऑफ अगस्त को नागासाकी डे मनाया जाता है। 1945 में ये घटना हुई थी। और बॉम्ब के नाम क्या थे? तो यहाँ पे लिटिल बॉय और फैट मैन दो बॉम्ब थे। तो आज क्या है, नागासाकी डे है और 6 तारीख को हिरोशिमा डे था। खत्म। चलो अब बात करेंगे international day of world indigenous people. तो जो इंडिजीनियस पीपल होते हैं, जो आदिवासी आ, समुदाय होते हैं, ट्राइबल्स होते हैं, जो कि अलग-अलग क्षेत्रों के जंगल में रहते हैं, और ऐसी ट्राइब्स होती हैं जो एकदम आज भी आ, हमारी इस, मतलब सोसाइटी से कनेक्ट नहीं है, पीछे हैं या बैकवर्ड तरीके से जी रही हैं, तो उनके भी तो अपने राइट्स होते हैं। उनके राइट्स के बारे में बताने के लिए international day of world indigenous people मनाया जाता है। इसकी थीम क्या है? The role of indigenous women in the preservation and transmission of traditional knowledge. ठीक है, ये इस साल की थीम रही है। इस दिन की मैंने बता दिया क्यों शुरुआत की गई थी, तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 1994 में इस दिन की शुरुआत की थी। तो 9 अगस्त को हम international day of world indigenous people मनाते हैं। और इसके साथ साथ ही पूरे Parcham के परिवार की तरफ से आप सभी लोगों को हैप्पी मुहर्रम। और जो हिजरी कैलेंडर होता है, जो इस्लामिक कैलेंडर होता है, उसके, उसके साथ जो है वो मुहर्रम को इस्लामिक न्यू ईयर बोला जाता है। मतलब नए कैलेंडर की पहला मंथ है, जैसे हम जनवरी होता है ना हमारे क्रिश्चियंस के लिए जनवरी होता है, जैसे कि मैं जैन हूँ तो महावीर जयंती जब अप्रैल में शुरू होती है तो हम लोग वहाँ से न्यू ईयर की शुरुआत करते हैं। जैसे कि चैत्र का महीना होता है तो हिंदू लोग जो है वो नए वर्ष की शुरुआत करते हैं। ऐसा यहाँ पे मुहर्रम जो है वो is the first month of the Hijri और द इस्लामिक कैलेंडर, जिसको हम इस्लामिक न्यू ईयर भी कहते हैं। और जब वो मुहर्रम का मंथ शुरू होता है तो उसके 10वें दिन जो दिन होता है उसको अशुरा डे के नाम से जाना जाता है। बोला जाता है कि इस पूरे मंथ में जो है प्रॉफिट मोहम्मद ने मक्का से मदीना की तरफ जो है वो ट्रेवल किया था, यात्रा की थी। साथ ही साथ जो 10वां दिन होता है मुहर्रम के महीने का, और जिसे असुरा कहा जाता है, बोला जाता है कि जो प्रॉफिट मोहम्मद के ग्रैंडसन थे हसन इब्न अली, और वो जो बैटल ऑफ करबला हुआ था उसमें इनकी डेथ हो गई थी, तो उन्हें याद रखने के लिए ये दिन इम्पॉर्टेंट होता है।
तो पूरे Parcham की परिवार की तरफ से आप सभी लोगों को हैप्पी मुहर्रम, ठीक है। चलो, और जो लोग भी ग्रुप डी का पेपर देना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, तो Parcham के एप्लीकेशन पे आपको ग्रुप डी का पूरा कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, मिल जाएगा जीएस का, जिसमें हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, जीएस सभी कुछ कवर है, ठीक है। तो आप उसे ले सकते हैं। और जिनका भी ग्रुप डी का पेपर है तो उन सभी लोगों को गुड लक पूरे Parcham की टीम से अगेन। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले विश्वनाथन आनंद, सभी लोग जानते हैं ये भारत के पहले ग्रैंड मास्टर हैं, बहुत ही फेमस चेस खिलाड़ी हैं। Viswanathan Anand elected as a deputy president of FIDE. तो यहाँ पर देखिएगा, अभी जो हमारा फोर्टी फोर्थ नंबर का चेस ओलंपियाड हुआ था ना चेन्नई में, तो वहाँ पर ही फिडे कांग्रेस की मीटिंग भी कंडक्ट हुई थी, ठीक है। और उसी में ये डिसाइड किया गया कि आने वाले समय में जो विश्वनाथन आनंद हैं वो फिडे के डिप्टी प्रेसिडेंट के रूप में काम करेंगे, ठीक है। तो इसलिए इन्हें विश्वनाथन आनंद जी को सात अगस्त को डिप्टी प्रेसिडेंट ऑफ फिडे के रूप में इलेक्ट किया गया है। और जो प्रेसिडेंट रहेंगे उनका टेन्योर वापस से, मतलब उन्हें री इलेक्ट कर दिया गया है, वापस से एक्सटेंशन किया है या सेकेंड टर्म के लिए भी उनको इलेक्ट कर दिया गया है, और उनका नाम है एरकेडी डोबोरकोविच, ठीक है। ये आपके फिडे के जो है वो प्रेसिडेंट रहेंगे। फिडे जो है वो 1924 में पेरिस में बना था, लेकिन इसका हेड ऑफिस स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर, this is very important news. हम बात कर रहे हैं सी एस आई आर मतलब council of scientific and industrial research के बारे में, और इसमें पहली बार किसी महिला को डी जी मतलब डायरेक्टर जनरल की पोस्ट मिली है। तो क्वेश्चन की तरफ जाते हैं या हम अपनी न्यूज़ की तरफ बात करते हैं। Nallathambi Kalaiselvi become the first women DG of the C S I R. तो सी एस आई आर की पहली महिला डीजी जो है वो नलाथाम्बी कलाई सेल्वी बन चुकी हैं। सीनियर साइंस साइंटिस्ट हैं ये, और इन्हें director general of council of scientific and industrial research के लिए चुना गया है दो सालों के लिए, ठीक है, दो सालों के लिए इन्हें चुना गया है। और ये रिसर्च के इंस्टीट्यूट में लगभग थर्टी एट ईयर्स का इनको एक्सपीरियंस है। इसके अलावा ये सेक्रेटरी भी हैं department of scientific and industrial research under the ministry of science and technology. और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है, तो शेखर मांडे को इन्होंने रिप्लेस किया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आने वाले समय के लिए। जैसे कि कुछ नाम बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे कि सोमा मंडल का नाम हो गया, अलका मित्तल का नाम हो गया, वैसे ही उसी में एक और नाम आपको यहाँ पे जुड़ गया है। तो ये सारे नाम आपको याद रखने चाहिए क्योंकि वो पहली महिलाएं हैं जो किसी पी एस यू के बड़े पोजीशन पे पहुंची हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं वी प्रणव। भारत को अपना सेवेंटी फिफ्थ नंबर के चेस ग्रैंड मास्टर मिल चुके हैं और जिनका नाम है वी, वी प्रणव। तो इन्हें सेवेंटी फिफ्थ नंबर का ग्रैंड मास्टर का टाइटल मिला है भारत का। इन्होंने रिसेंटली लिम्पेडा ओपन जो कि रोमानिया में हुई थी वो जीता है। तो यहाँ पे जो ग्रैंड मास्टर बनने के लिए जो भी यहाँ पे टूर्नामेंट्स होते हैं या जो जो भी क्राइटेरिया होते हैं, तो ये फाइनल ग्रैंड मास्टर का मैच था और इस जीत इसको जीतने के बाद ये सेवेंटी फिफ्थ नंबर की ग्रैंड मास्टर बन गए। और इन्होंने रिसेंटली लिम्पेडा ओपन जो कि रोमानिया में हुआ था वो जीता था। इन्होंने थर्ड पोजीशन आफ्टर, मतलब इन्होंने जो थर्ड नंबर का ये इनका टूर्नामेंट था। इसके पहले इन्होंने सर्बिया ओपन भी 2021 में खेला था और इसके अलावा हंगरी बुडापेस्ट में बेजर कैप्सो जो ग्रैंड स्लैम हुआ था, जो सॉरी ग्रैंड मास्टर का टूर्नामेंट हुआ था, वो भी इन्होंने खेला था। तो इस तरीके से जो भी क्राइटेरिया होता होगा वो इन्होंने फिलफिल किया है और सेवेंटी फिफ्थ नंबर के ग्रैंड मास्टर भारत के बन गए हैं वी प्रणव। और ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। तो आपको मैं बता दूं कि काफ़ी सारे ग्रैंड मास्टर जो हैं वो तमिलनाडु से हैं। तो ये 27 नंबर के पर्सन हैं जो कि तमिलनाडु से हैं और भारत के ग्रैंड मास्टर बने हैं। जिस इस लिस्ट में विश्वनाथन आनंद का नाम भी है, डी गुकेश नाम है, आर प्रज्ञानंदन का नाम है, ये सभी लोग तमिलनाडु से हैं और जो कि भारत के ग्रैंड मास्टर रहे हैं। ठीक है, तो वी प्रणव भारत के सेवेंटी फिफ्थ नंबर के चेस ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, इनका नाम आपको याद रखना है। चलिए, जब इस न्यूज़ को मैं बना रही हूँ तब की कहानी मैं आपको बताती हूँ, उसके बाद क्या हुआ वो तो फिर न्यूज़ रिकॉर्ड करने के बाद ही मुझे पता चलेगा उसके बाद क्या हुआ। जब मैं इस न्यूज़ को रिकॉर्ड कर रही थी तो भारत 58 मेडल जीत चुका था। कितने? 58 मेडल अभी तक भारत जो है कॉमनवेल्थ गेम में जीत चुका है। और 8 अगस्त मतलब कल का दिन ही टूर्नामेंट का, इस कॉमनवेल्थ का लास्ट डे था। रात को जो भी स्पोर्ट्स हुए होंगे उनके मेडल अभी मुझे देखने हैं और फिर फाइनल पता चल जाएगा कि मेडल टैली में किस नंबर पे है, टॉप पर तो ऑस्ट्रेलिया ही चल रहा है और टोटल मेडल कितने हो जाएंगे भारत के, तो हम एक सेपरेट वीडियो इसमें देख लेंगे जिसमें हम सारे इंपॉर्टेंट जो भी फैक्ट रहे होंगे कॉमनवेल्थ के लिए आने वाले एग्जाम के लिए उनको हम कवर कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे बात करते हैं India win silver in the first Commonwealth women's cricket. तो आपको जैसे मैंने कहा था कि पहली बार टी ट्वेंटी वीमेंस क्रिकेट की टीम का यहाँ पे डेब्यू है, पहली बार पार्टिसिपेशन कर रही थी और हमारी जो वीमेंस क्रिकेट टीम है उसने इतिहास रचा है और पहली बार में ही सिल्वर मेडल जीता है। ठीक है, बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम जो हो रहे थे उसमें टी ट्वेंटी ये जो वीमेंस क्रिकेट टीम शामिल हुई थी इसमें इंडिया ने सिल्वर मेडल जीता है। तो गोल्ड किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया की टीम ने गोल्ड जीता है, जबकि सिल्वर इंडिया की टीम ने जीता है। ठीक है, तो आपको याद रखना है कौन गोल्ड है और कौन सिल्वर है, या फिर इंडिया ने किसे, इंडिया किससे हारी है, तो आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया से हारी है। इसके अलावा कुछ और यहाँ पर हम नाम देखेंगे, गायत्री गोपीचंद और ट्रीसा जॉली, इन दोनों ने मिलकर ब्रॉन्ज मेडल जीता है बैडमिंटन डबल में। तो क्वेश्चन क्या बनेगा, गायत्री गोपीचंद का रिलेशन किससे है? तो ये बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है अन्नू रानी, बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि आपको पता है कि कॉमनवेल्थ गेम में नीरज चोपड़ा ने पार्टिसिपेट नहीं किया क्योंकि उनको इंजरी हो गई थी और नीरज चोपड़ा जी जेवलिन थ्रो से रिलेटेड थे और हमें बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि वो कॉमनवेल्थ में पार्टिसिपेट करेंगे तो ज़रूर वो हमारे लिए गोल्ड ला के देंगे, ऐसा हमारा अनुमान था। तो अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अन्नू रानी का और इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है वीमेंस जेवलिन थ्रो में। तो अन्नू रानी का रिलेशन भी जेवलिन थ्रो भाला फेंक से संबंधित है। इसके अलावा पहली बार मेंस ट्रिपल जंप में भारत को गोल्ड और सिल्वर दोनों मिले हैं। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इंडिया के एल्डोज पॉल और अब्दुल्ला अबू बकर, इन लोगों ने गोल्ड और सिल्वर मेडल जीता है मेंस ट्रिपल जंप फाइनल में। ठीक है, तो ये नाम आपको याद रखने हैं। उसी के साथ साथ कुछ और नाम हैं। यहाँ पर टेबल टेनिस मिक्स डबल की आप टीम देखते हैं जिसमें सिरजा और शरत कमल शामिल हैं। इन दोनों की टीम ने मिलकर भारत को गोल्ड मेडल ला के दिया है और इन्होंने जो हराया है वो मलेशिया की डबल मिक्स की टीम को हराया है। फिर इसके अलावा एल्डोज एल्डोज पॉल के बारे में मैंने बता दिया, इन्होंने पहला गोल्ड मेडल यहाँ पे मेंस ट्रिपल जंप में जीता है। इसके अलावा नीतू नीतू घंगास, इन्होंने 48 केजी कैटेगरी में बॉक्सिंग में जो है वो भारत को गोल्ड ला के दिया है। अमित पंघाल सभी लोग जानते हैं, हरियाणा से हैं, इन्होंने गोल्ड जीता है 58, 48 से 51 केजी वेट कैटेगरी में। तो अमित पंघाल का नाम आपको याद रखना है, बॉक्सर हैं ये भी, बहुत ही फेमस बॉक्सर हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अविनाश सावले, जिनके बारे में मैंने आपको कल भी बताया था। ये पहले इंडियन मैन बन गए हैं जिन्होंने सिल्वर मीटर सिल्वर मेडल जीता है 300 मीटर सॉरी 3000 मीटर स्टेपल चेस में। रनिंग से एसोसिएटेड है, मतलब एथलीट है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए पीवी सिंधु का तीनों का सेट कंप्लीट हो गया। तीन सेट मतलब देखो तीन मेडल होते हैं, या तो ब्रॉन्ज जीतते हैं या सिल्वर जीतते हैं या फिर गोल्ड जीतते हैं। तो फाइनली पीवी सिंधु के द्वारा जो है वो गोल्ड मेडल जीत लिया गया है, क्योंकि 2014 के जो कॉमनवेल्थ थे तब इन्होंने ब्रॉन्ज जीता था, 2018 के जो गोल्ड कोस्ट में कॉमनवेल्थ थे तब इन्होंने सिल्वर जीता था। अब फाइनली 2022 के जो बर्मिंघम गेम है इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया। इस तरीके से बोला जा रहा है कि इनका वो तीनों का जो सेट है ना, ब्रॉन्ज, सिल्वर और गोल्ड, ये कंप्लीट हो गया है। तो ये दो बार ओलंपिक चैंपियन भी रही हैं, ओलंपिक मेडलिस्ट रही हैं पीवी सिंधु, और इन्होंने अपना गोल्ड मेडल कॉमनवेल्थ गेम में जीत लिया है और इन्होंने कनाडा की मिसेल ली को हराया है। ठीक है, तो बैडमिंटन से एसोसिएटेड है पीवी सिंधु। इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे, जब मैं इसको न्यूज़ को बना रही थी, जैसे कि मैंने कहा 58 मेडल भारत जीत चुका था, 20 गोल्ड थे, 15 सिल्वर थे और 23 ब्रॉन्ज मेडल भारत के हाथ लग चुके थे। उसके बाद की कहानी मैं देखूंगी और आपको अपडेट कर दूंगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि रेसलिंग में रवि दाहिया 57 केजी, विनेश फोगाट 53 केजी, नवीन कुमार 74 केजी, इन तीनों ने जो है वो गोल्ड मेडल जीता था रेसलिंग में। अच्छा, कल की न्यूज़ में मैंने करेक्शन के लिए कमेंट में डाल दिया था, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, भवीना पटेल, उसमें ब्रॉन्ज लिखा था, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, पैरा टेबल टेनिस प्लेयर हैं ये और इन्होंने भारत को गोल्ड ला के दिया है। नेक्स्ट बात करते हैं प्रियंका गोस्वामी और अविनाश, तो इन लोगों ने जो है, इन लोगों की टीम ने जो है वो सिल्वर मेडल जीता है और ये लॉन वॉल में भारत के लिए दूसरा आ, मेडल है। ठीक है, इसके अलावा आप देखेंगे पूजा गहलोत, पूजा सिहांग, दीपक नेहरा, इन लोगों ने रेसलिंग में। फिर है जैस्मिन, रोहित, मोहम्मद हुसमुद्दीन बॉक्सिंग में और सोनल बेन, इन्होंने पैरा टेबल टेनिस में भारत को ब्रॉन्ज मेडल ला के दिया है। तो धीरे धीरे नाम याद होंगे, एकदम से क्लिक होगा भी नहीं, धीरे धीरे पढ़ोगे ना, पाँच छः बार पढ़ना पड़ेगा, यही टेक ट्रिक और टेक्निक होती है इनकी, तो आप इनको पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। फिर बॉक्सिंग में आपने देख लिया अमित पंघाल ने गोल्ड मेडल 51 केजी में, नीतू ने 48 केजी में मेडल ला के दिया, Nikhat Zareen gold medal women's 50 KG boxing, तो बड़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है निखत जरीन, इनका नाम याद रखेंगे, बॉक्सिंग से है, 50 केजी में गोल्ड मेडल जीता है। इसके अलावा हमारी जो हॉकी टीम थी, हॉकी टीम ने भी न्यूजीलैंड को हरा के जो है ब्रोंज मेडल जीता। Indian women's hockey team defeated New Zealand to bronze, to win bronze, तो ब्रोंज मेडल जो है वो इंडिया की हॉकी टीम को मिला है, तो इसको भी आपको याद रखना है। क्रिकेट की टीम ने सिल्वर जीता और हॉकी टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। इसके अलावा संदीप कुमार ने भी ब्रॉन्ज मेडल जीता है 10 किलोमीटर रेस वॉक में, और अन्नू रानी अभी मैंने बता दिया है कि इन्होंने जेवलिन थ्रो में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, ठीक है। चलो अब कुछ और बातें हम करते हैं। Indian Army conducted pan India drill Skylight to test operational readiness of its multiband dedicated satellite. अब देखिए, अब होता क्या है, अचानक से वॉर की कंडीशन बन गई, तो हमें अपनी सैटेलाइट पूरी तरीके से काम करने में सक्षम है कि नहीं, किस तरीके से हमारी आर्मी को वो मदद करेंगी, इसरो और आर्मी के बीच में कैसा रिलेशन है, क्या ये हमारी जो सैटेलाइट है वो एग्जैक्ट लोकेशंस फाइंड आउट करने में कैपेबल है कि नहीं। तो कभी भी ऐसी ड्रिल होती है, जैसे कि मिलिट्री एक्सरसाइज क्यों की जाती है, यही देखने के लिए कि आप कितने तैयार हैं। उसी तरीके से इंडियन आर्मी के द्वारा ये, अ, एक्सरसाइज स्काईलाइट की जा रही है कि हम तैयार हो सके, हम अपने ऑपरेशंस को देख सके, किस तरीके से सैटेलाइट के साथ, इसरो के साथ हम काम कर पा रहे हैं, हमारी सैटेलाइट कितनी तैयार है, कितनी रेडी है आने वाले समय में अगर कोई भी वॉर की कंडीशन बनती है। इसलिए इंडियन आर्मी के द्वारा कंडक्ट कराई गई है pan India satellite communication exercise, जिसका नाम है एक्सरसाइज स्काईलाइट। तो याद रखिएगा, इंडियन आर्मी ने कंडक्ट कराई है एक्सरसाइज स्काईलाइट। इसका मेन ऑब्जेक्टिव मैंने आपको बता दिया है, टेस्ट करना कि ऑपरेशनल रेडीनेस है कि नहीं है, हम हाईटेक सैटेलाइट कम्युनिकेशन सिस्टम हमारे तैयार है कि नहीं है, ठीक है। साथ ही साथ Indian Army is preparing to have its own multi band dedicated satellite. Indian Army कह रही है कि 2025 तक सिक्योरिटी फीचर्स को ध्यान में रखते हुए हम अपनी मल्टी बैंड डेडिकेटेड सैटेलाइट लेकर आएंगे। और the dedicated G sat seven B satellite of army is the first of its kind indigenous multi band satellite. और यहाँ पे जी सैट सेवन बी जो सैटेलाइट है वो इंडियन आर्मी को सर्विस देने के लिए तैयार की गई मेड इन इंडिया सैटेलाइट होंगे, जो कि हमें बताएंगे कि ट्रू-, ट्रूप डिप्लॉय कहाँ पर हैं, रिमोट लोकेशंस की जानकारी, एयर डिफेंस वेपन सिस्टम की जानकारी, मतलब सारी जानकारी इनसे मिलेंगी। इसके अलावा ISRO and various agency responsible for the space and ground segment also participated in the exercise, क्योंकि इसरो के बिना ये एक्सरसाइज थोड़ा सा कंडक्ट करना डिफिकल्ट है, क्योंकि सैटेलाइट तो इसरो ही लॉन्च करता है। इसके अलावा आई ए एफ और navy already G sat seven series को लॉन्च कर चुके हैं, ठीक है।
अगली बात करते हैं Indian Navy and ISRO space application centre sign MOU on data sharing. अब देखो, अब नेवी के जो कमांडर्स होते हैं, चीफ होते हैं, अब उनको कोस्टल बाउंड्री पे देख रेख करनी है और बहुत सारी चीज़ों के लिए हमें कम्युनिकेशन की ज़रूरत होती है, डेटा शेयरिंग की ज़रूरत होती है। और डेटा आपको कहाँ से मिलता है? सैटेलाइट की मदद से मिलता है। इसलिए तो आप remote sensing satellite, communication satellite, हम कितने सारे सैटेलाइट को छोड़ते हैं। अच्छा हाँ, सैटेलाइट से मुझे याद आया, एक बुरी न्यूज़ भी है। कल मैंने आपको एक सैटेलाइट के बारे में बताया था, आज़ादी सेट करके, जो 750 गर्ल्स ने तैयार किया गया था, जिसको भेजना था और जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी की आवाज़ में जनगण मन गाता, वहाँ पर रिकॉर्डेड हमने अपना एंथम भी भेजा था, हम ट्राई कलर भी भेजे थे, लेकिन वो ना अपनी ऑर्बिट में पहुँच नहीं पाया। ठीक है, तो हमारा वो सपना वहीं का वहीं रह गया, तो मैंने सोचा मैं आपको अपडेट कर दूँ। चलो हम वापस अपनी न्यूज़ पे आते हैं। इंडियन नेवी और ISRO space application centre sign MOU on data sharing. तो इंडियन नेवी ने इसरो के साथ और स्पेस एप्लीकेशन सेंटर के साथ डेटा शेयरिंग के लिए जो है वो एमओयू साइन किया है। बेसिकली ये एमयू, एमओयू जो है वो 2017 में साइन किया गया था, उसी को फर्दर एक्सटेंड किया गया है, जिससे हम रैपिड डेवलपमेंट कर सकें in the field of satellite and communication. अगर हम चीफ ऑफ इंडियन नेवी बात करते हैं तो आर हरि कुमार है। इसरो का हेड ऑफिस सभी को पता है बेंगलुरु में है और एस ए सी हेडक्वार्टर मतलब space application centre Ahmedabad Gujarat में है। ठीक है, अगला बात करते हैं बढ़े चलो मूवमेंट अंडर आज़ादी का अमृत महोत्सव बिगिन। जैसा कि आपको पता है 15 अगस्त बस आने ही वाला है और आज़ादी का अमृत महोत्सव हम मना रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा बढ़े चलो बढ़े चलो कैंपेन की शुरुआत की गई है। ठीक है, तो किसने की है? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने बढ़े चलो कैंपेन की शुरुआत की है और ये पूरी जो है 10 सिटीज़ में होगी 5 अगस्त से लेके 11 अगस्त तक। और वो टेन, टेन लोकेशन ये हैं जिनको लोकेशन याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको याद रखना है कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा शुरू की गई है बढ़े चलो 5 से लेके 11 अगस्त तक। ठीक है, और 12 अगस्त को ये ताल कटोरा स्टेडियम जो नई दिल्ली है वहाँ पर ये इवेंट ख़त्म होगा। क्यों किया जा रहा है बढ़े चलो? जिससे यूथ सेंट्रिक एक्टिवेशन है, यूथ को इकट्ठा करने के लिए इसको किया जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा। नेक्स्ट बात करते हैं UP government plan to double farmer income under Panchamrit Yojana. तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा कहा गया है, मतलब चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा कहा गया है कि हम कोशिश करेंगे स्कीम्स के जरिए कि हम किसानों की आय को दुगना कर सकें, फार्मर्स की इनकम को हम डबल कर सकें और इसके लिए पंचामृत योजना की शुरुआत की गई है। This can be achieve by introducing cost effective technique measure and promotion of co cropping method. तो इससे हम क्या मतलब क्या प्रोवाइड किया जाएगा? Cost effective technical measure provide किए जाएंगे, अच्छे इंस्ट्रूमेंट, अच्छे शीट्स प्रोवाइड किए जाएंगे जिससे यील्ड क्रॉप अच्छी हो और किसानों की इनकम जो है वो डबल हो सके। और यूपी गवर्नमेंट के द्वारा शुगर केन सपोर्ट प्राइस जो है वो तीन सौ पचास रुपये जो है वो कर दिया गया था लास्ट क्रशिंग सीजन में ही। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं सेबी।
अब सेबी के द्वारा एक कमेटी बनाई गई है, आपको पता है समय समय पे सेबी कमेटी बनाती रहती है। कमेटी से मुझे याद आया कि पार्लियामेंट में भी कई सारी कमेटी होती हैं, आप लोग पढ़ते हैं, पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है, फिर आप लोगों की एस्टिमेट कमेटी होती है, है ना, डिपार्टमेंट स्टैंडिंग कमेटी होती है। तो जहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि पब्लिक अकाउंट कमेटी में कितने मेंबर होते हैं, उसके चेयरमैन कौन होते हैं, एटसेट्रा, कैग की रिपोर्ट कौन चेक करता है, तो ऐसे कई सारे क्वेश्चन आप लोग ने एग्जाम्स में देखे होंगे, तो आप लोगों के दिमाग में भी शायद चलते होंगे वो क्वेश्चंस। तो इसके लिए पॉलिटी का एक एमसीक्यू मैंने बनाया हुआ है जो आज चार बजे आपको यूट्यूब पर मिलेगा, जहां पर हम पार्लियामेंट्री कमेटी के एमसीक्यू को कवर करेंगे। ठीक है, तो आप चार बजे उसे ज़रूर देखेंगे, जिससे आप लोगों की कमेटी वाला पोर्शन कवर हो जाए। ठीक है, चलो अब बात करते हैं सेबी के द्वारा भी एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई है टू अट्रैक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट। तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट, विदेशी मुद्रा भारत में आए, विदेशी कंपनियां भारत में आए, भारत में इन्वेस्ट करें। जब वो भारत में इन्वेस्ट करेंगे तो भारत की ग्रोथ होगी, भारत की जीडीपी बढ़ेगी और भारत में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी आएगी। तो भारत का जो फॉरेन पोर्टफोलियो है उसको और भी ज़्यादा मजबूती मिलेगी। इसलिए सेबी के द्वारा यहाँ पे एक कमेटी बनाई गई है। सेबी मतलब security and exchange board of India होता है, और इस एडवाइजरी कमेटी के जो हेड है वो इकोनॉमिक एडवाइजर के वी सुब्रमण्यम है। ठीक है, और ये पंद्रह मेंबर की एक कमेटी है जिसका उद्देश्य है to increase the overseas flow into the country. इसके अलावा दूसरे मेंबर भी हैं जैसे कि फॉरेन बैंक्स हैं, stock exchange, depositories and RBI भी इस कमेटी में शामिल हैं, जिनका काम होगा एडवाइस करना किस तरीके से इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जा सके। नेक्स्ट बात करते हैं PM Modi chair seven governing seventh governing council meeting of NITI Aayog. अब बात कर लेते हैं नीति आयोग के बारे में। National institute of transforming India होता है और जिसके चेयरमैन खुद प्राइम मिनिस्टर होते हैं, मतलब प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो नीति आयोग के चेयरमैन हैं। सेवन्थ नंबर की गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग नीति आयोग की नई दिल्ली में हो रही है। ठीक है, ये पहली person first in person meeting है, क्योंकि 2019 से जो भी मीटिंग्स हो रही थी गवर्निंग काउंसिल की वो सारी वर्चुअली हो रही थी कोविड के कारण। अब यहाँ पे जो एजेंडा सेट किए गए हैं कि हमें क्या करना है। अच्छा, सबसे पहली बात, हम एजेंडा तो बाद में देखेंगे क्यों मीटिंग हो रही है, ये गवर्निंग काउंसिल में कौन-कौन होता है। तो गवर्निंग काउंसिल में सारे राज्यों के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो होते हैं, जो यूटीज़ हैं यूटी में लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं या एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं वो, तो ये सभी लोग जो हैं वो अ, हमारी गवर्निंग काउंसिल के मेंबर होते हैं। इसके अलावा एक्स ऑफिसर मेंबर्स होते हैं, वाइस चेयरमैन है, फुल टाइम मेंबर है, है ना। तो ये सारे लोग जो है वो गवर्निंग काउंसिल कहलाते हैं और जिसका हेड कौन होता है, पीएम मोदी होता है। तो यहाँ पे जो सेवन्थ नंबर की गवर्निंग काउंसिल की मीटिंग चल रही है उसमें तेईस, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री स्टेट के जो सी एम्स हैं, तीन लेफ्टिनेंट गवर्नर और दो एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ पर शामिल हुए। और यहाँ पर जो डिस्कशन किया गया कि किस तरीके से नई एजुकेशन पॉलिसी को प्राइमरी लेवल पे और हायर स्कूल लेवल पे हमें इम्प्लीमेंट करना है, अर्बन एरिया का गवर्नेंस कैसे करना है और क्रॉप डाइवर्सि-, डाइवर्टिफिकेशन, डाइवर्सिफिकेशन पे हमें कैसे ध्यान देना है, है ना, ऑयल सीड्स पे, पल्सेस पे, एग्रो कम्युनिटी पे हमें कैसे ध्यान देना है, क्या पॉलिसीज़ बनानी है, तो उसके लिए पूरी मीटिंग हुई है। तो कहाँ पर हुई है, नई दिल्ली में हुई है। ठीक है, तो ये आज के हमारे कुछ Current Affairs है। और भी बातें होती है, देखो Current Affairs इतने सारे होते हैं तो उनमें से कुछ सेलेक्ट करके आपको पढ़ा दिए जाते हैं।
क्योंकि आप इतना याद भी नहीं कर सकते और हम इतने कम समय में इतना पूरा पढ़ा भी नहीं सकते, दोनों ही बातें होती। तो जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगती है वो मैं आपको बता देती हूँ, शेयर कर देती हूँ। बाकी Current Affairs के साथ हम कल मिलेंगे। अब बात करते हैं रिवीजन क्वेश्चन के बारे में। तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। लास्ट में क्वेश्चन ऑफ द डे होगा जिसका आंसर आपको कमेंट में देना है। बजरंग पुनिया, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है और एक रेसलर है, सभी को पता है। तो किस कैटेगरी में इन्होंने भारत को गोल्ड दिया है? तो बजरंग पुनिया ने 65 केजी मेंस कैटेगरी में भारत को गोल्ड दिया है। Option A is the right answer. National handloom day कब सेलिब्रेट किया गया? तो नेशनल हैंडलूम डे जो है वो 7 अगस्त को मनाया जाता है। Option D is the right answer. चौदहवें नंबर के वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया किसे अपॉइंट किया गया है, कौन इलेक्ट हुए हैं? तो चौदहवें नंबर के जो हमारे उपराष्ट्रपति बने हैं वो जगदीप धनखड़ बने हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। 11 तारीख को ये शपथ लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है दीपक पुनिया, इन्होंने भी भारत को गोल्ड मेडल ला के दिया है। किस इवेंट में? तो दीपक पुनिया ने भारत को रेसलिंग में जो है वो गोल्ड मेडल लाकर दिया है। नेक्स्ट है किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा डिलॉइट इंडिया के साथ एमओयू साइन किया गया है जिससे एक ट्रिलियन इकोनॉमी के एक ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी के टारगेट को पूरा किया जा सके? तो आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश की government. Option number A is the right answer. Who among the following has been roped in as the MD and CEO of Unity Small Finance Bank? Unity Small Finance Bank के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो इंद्रजीत कमोत्रा बने हैं। Option C is the right answer. Sakshi Malik जो कि एक रेसलर है, इन्होंने भी भारत को गोल्ड मेडल लाके दिया है कॉमनवेल्थ गेम में। किस कैटेगरी में? तो 62 केजी कैटेगरी में। Option D is the right answer. फिर है अविनाश सावले एंड प्रियंका गोस्वामी, इन लोगों ने सिल्वर मेडल भारत को लाके दिया है। किस फील्ड से है? तो ये दोनों रेसिंग से एसोसिएटेड है। Option A is the right answer. फिर है who has been appointed as the CFO of Bharat Pay? तो सीएफओ कौन बन गए भारत पे के? हमने कल डिस्कस किया था, Nalin Negi. Option C is the right answer. Union government has approved extension for how many years in the service for Union Cabinet Secretary Rajiv Gauba in August 2022? तो राजीव जी का जो टेन्योर है वो दूसरी बार फर्दर एक्सटेंड कर दिया गया है एक साल के लिए। ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अब इस लिस्ट का अगर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं कि अलग-अलग डिपार्टमेंट में और कौन-कौन सेक्रेटरी के रूप में काम कर रहा है। तो कैबिनेट सेक्रेटरी तो आपके राजीव जी हो गए, ठीक है। बाकी आप चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। फिर है अंशु मलिक। अंशु मलिक ने सिल्वर मेडल जीता है कॉमनवेल्थ गेम में, किस स्पोर्ट्स से है? तो अंशु मलिक जो हैं वो रिलेटेड हैं रेसलिंग से। Option B is the right answer. फिर अब यहाँ पे पूछा गया है कि अविनाश सावले ने सिल्वर मेडल जीता है, तो कौन सा, जैसे कि कहा कि रेसिंग से है तो 3000 मीटर रेस में। ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर है S A F, S A F F under twenty championship जो है उसमें भारत जीत गया है। तो भारत ने किसे हराया है? भारत ने बांग्लादेश को हराया है। भुवनेश्वर में ये मैच हुए थे उड़ीसा में। Option D is the right answer.
इंडिया वीमेंस हॉकी टीम जो है beat which country to win bronze medal. तो इंडियन वीमेंस हॉकी टीम को ब्रोंज मेडल मिला है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया। किस कंट्री को इस, इन्होंने बीट किया है? तो आंसर हो जाएगा न्यूजीलैंड को बीट किया है। Option C is the right answer. Next है India has click their second medal in lawn ball. पहला लॉन बॉल में हमको गोल्ड मेडल मिला था और ये सेकंड मेडल है जो हमको लॉन बॉल में कॉमनवेल्थ गेम में मिल रहा है। The man four team bagged on a silver medal after losing blank in the final. तो हमने जो ये सिल्वर जीता है तो किसी ना किसी टीम से तो हम हारे होंगे, तो किस टीम से हम हारे हैं? तो आंसर हो जाएगा नॉर्थ आयरलैंड से। ठीक है, option C is the right answer. फिर है Jaismine Lamboria has won a bronze medal in which event. तो जैस्मिन का रिलेशन किससे है? तो अभी हमने देखा था जैस्मिन बॉक्सिंग से एसोसिएटेड है। Option D is the right answer. This is the question of the day. Divya Kakran and Mohit Grewal, इन्होंने ब्रोंज मेडल इंडिया को लाके दिया है कॉमनवेल्थ गेम में। इन लोगों का एसोसिएशन किस गेम से है? वेट लिफ्टिंग, बॉक्सिंग, रेसलिंग या एथलेटिक्स? तो जो भी आपका आंसर लगता है वो आप हमको कमेंट में बताएंगे। पहला क्वेश्चन तो ये आपका हो गया। दूसरा क्वेश्चन सुनिए, जैसा कि मैंने कहा कि जगदीप धनखड़ जो हैं उनको 11 तारीख को शपथ दिलाई जाएगी वाइस प्रेसिडेंट की। तो वाइस प्रेसिडेंट को शपथ कौन कराता है, ओथ कौन कराता है, तो ये बात भी आप हमें कमेंट में बताएंगे। ठीक है, तो दोनों प्रश्नों के आंसर आप हमको कमेंट में दीजिएगा। सो, हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, take care.